एक कातिल ने एक 24 साल की महिला को सिर्फ इसलिए मार डाला क्योंकि उसका ये बचपन का सपना था। और जब इस दर्दनाक घटना के बारे में लोगों ने जाना तो उनका दिल दहल गया। आखिर कैसे इस घटना को अंजाम दिया गया, बेशक ये सब हम सभी जानेंगे, लेकिन इससे पहले मैं आपको बता दूं, मेरा नाम है उदित और आप देख रहे हैं Mysterious File का एक बहुत ही धमाकेदार एपिसोड। पाँच अप्रैल उन्नीस का वो दिन जब 24 साल की Sonja mccaskie अपने ही घर में टुकड़ों में पाई गई, जिसको किसी ने बेरहमी से मौत के घाट उतार दिया। Sonja एक तलाकशुदा महिला थी जो दो बच्चों की एक अकेली मां थी। Sonja का जन्म 19 फरवरी उन्नीस सौ उनतालीस को हुआ था, जो स्कॉटलैंड यूनाइटेड किंगडम एल्गिन की रहने वाली थी, जो अब काम की तलाश में यूनाइटेड स्टेट अमेरिका के रेनो नेवाडा में चली आई। जब Sonja 15 साल की थी तब उसे स्कूल के टाइम एल्पाइन स्कीइंग करने का शौक चढ़ा, क्योंकि ये सब करना उसे अच्छा लगता था और जब भी उसे टाइम मिलता वो अपने खाली समय में इसकी प्रैक्टिस करती। और जब आगे चलकर 1960 में उसे टीम ग्रेट ब्रिटेन के लिए ओलंपिक स्कीयर के लिए चुना गया तो वो इसके लिए काफ़ी खुश हुई और यही बात उसे शुरुआत में रेनो तक ले आई। ये उसके लिए काफ़ी बड़ी बात थी क्योंकि वो इस टीम में एकमात्र महिला थी। और फिर उसने 1960 में अमेरिका के स्वा वैली कैलिफोर्निया में विंटर ओलंपिक की मेजबानी की, लेकिन अफसोस वो खेलते समय गिर गई और इससे बाहर हो गई। लेकिन इसके कुछ टाइम बाद उसे एक मीट पैकिंग कंपनी में जॉब मिल गई। इसके अलावा वो एक स्कीइंग टीचर बन गई जो अपने खाली समय में लोगों को स्कीइंग से रिलेटेड बातें सिखाती। इन सब चीज़ों से Sonja अपने पड़ोसियों से काफ़ी अच्छी तरीके से घुल मिल गई थी, जिनमें से बहुत से लोग उसे पसंद करते और उनका कहना था कि Sonja एक शांत और बुद्धिमान लड़की है जिसने अपने खेल के लिए काफ़ी मेहनत की है। Sonja की शादी जैप नाम के एक व्यक्ति के साथ हुई थी और उनका एक बच्चा भी था, लेकिन इनका ये रिश्ता काफ़ी लंबा नहीं टिक पाया और अलग होने के बाद इन दोनों के बीच तलाक हो गया। इसके बाद Sonja का एक और व्यक्ति के साथ रिलेशन चला, जिसके बाद वो प्रेग्नेंट हुई और एक बेटा हुआ जिसका नाम किम रखा गया। लेकिन Sonja की उस आदमी के साथ कभी शादी नहीं हुई और इसके बाद उसने उन्नीस में अपने बच्चों को अकेले ही पाला। इस बीच जब 24 साल की Sonja को 1964 में होने वाले यूरोपियन स्कीइंग चैंपियनशिप में भाग लेने के लिए चुना गया तो वो इस खबर से बहुत खुश हुई, क्योंकि 1960 के ओलंपिक में वो बाहर हो गई थी। लेकिन उसे इस बात का पता नहीं था कि वो इस खेल में कभी नहीं पहुंच पाएगी। और जब 4 अप्रैल की शाम को Sonja अपने काम से घर पे वापस आई तो उसने अपने पड़ोस में रहने वाली कुछ सहेलियों को अपने घर पे बुलाया, जिनके साथ उसने कुछ टाइम बिताया, कुछ बातें की और फिर वो लोग चली गईं। इसके बाद Sonja ने कुछ कपड़े धोए और घर के चारों तरफ थोड़ी सफाई की।
और इन सब के बाद वो सोने के लिए बिस्तर में चली गई, क्योंकि अगले दिन उसे काम पे जाना था और इसके अलावा उसे अपने दस महीने के बेटे को प्ले स्कूल से लेने जाना था, क्योंकि उसने वहाँ अपनी नौकरी के चलते उसकी देखरेख के लिए वहाँ छोड़ रखा था। लेकिन sonja कभी उसे लेने नहीं पहुँची। और जब अगले दिन 5 अप्रैल उन्नीस के दिन sonja अपने 10 महीने के बेटे को लेने के लिए प्ले स्कूल नहीं पहुँची तो उसकी टीचर इस बात से परेशान हो गई कि sonja अभी तक अपने बेटे को लेने के लिए क्यों नहीं आई। तो वहीं sonja का बड़ा बेटा उस दिन sonja की माँ के साथ था और काफी टाइम इंतजार करने के बाद जब sonja प्ले स्कूल नहीं पहुँची तो उस टीचर ने पुलिस को कॉल किया और कहा कि जनाब, sonja नाम की एक लड़की है जिसका 10 महीने का बेटा प्ले स्कूल में मेरे पास है, जो अभी तक अपने बेटे को लेने के लिए यहाँ पे नहीं आई है। मैंने उसे कॉल भी किया लेकिन कोई भी जवाब नहीं मिला और मुझे नहीं पता कि उसे क्या हुआ है। आप जरा एक बार उसके घर जाकर चेक कर लीजिए। इसके बाद पुलिस ने सबसे पहले उसकी कंपनी में कॉल किया कि कहीं वो आज लेट तो नहीं हो गई, तो पता चला कि वो तो आज काम पे ही नहीं आई। sonja के पड़ोसियों द्वारा पता चला कि उसे आखिरी बार 4 अप्रैल उन्नीस के दिन शाम साढ़े चार बजे जिंदा देखा गया था, जो अपने घर पे आई थी और घर आकर उसने अपना कुछ काम निपटाया, लेकिन इसके बाद उसे नहीं देखा गया। और इसके बाद पुलिस सीधा sonja के घर पहुँची और वहाँ पहुंचकर पुलिस ने जो नज़ारा देखा उसे देखकर उनका दिल दहल गया, क्योंकि ये सब उनकी कल्पना से काफी भयानक था। पुलिस ने देखा कि घर में काफी सन्नाटा है, तो वहीं सामने के दरवाजे के ठीक बगल में किसी इंसान का दिल पड़ा है जो sonja का था, जिसे उसकी छाती को चीर कर निकाल लिया गया था। तो वहीं लिविंग रूम के बीच में फर्श पर एक कंबल पड़ा था जिसके अंदर एक कटा हुआ पैर था। इसके अलावा पुलिस को वहां एक संदूक मिला जिसके अंदर sonja के शरीर के कटे हुए टुकड़े मिले। sonja की बॉडी इसके अंदर नग्न अवस्था में मिली जिस पर एक भी कपड़ा नहीं था। यहाँ तक कि उसकी बाकी बॉडी के अंदर तीन चाकू घुसे हुए मिले। यानी जिसने भी sonja को मारकर उसके टुकड़े किए थे, उसने उसे मारने के बाद ये चाकू उसकी बॉडी में ही छोड़ दिए। उसका सर काट दिया गया था। उसके सिर को अंडर गारमेंट्स और मेज पोस्ट से लपेटकर उसके शरीर के नीचे बक्से में छोड़ दिया गया था। ये सब देखकर पुलिस हैरान रह गई, क्योंकि ये सब उन्होंने पहली बार देखा, क्योंकि जहाँ पे sonja रहती थी वहाँ पे इस तरह की घटनाएं कभी नहीं हुई, इसलिए वहाँ के लोगों को रात में अपने दरवाजे बंद करने की कभी भी जरूरत महसूस नहीं होती थी। लेकिन इस घटना के बाद से वहाँ के लोगों ने अपने घरों में डबल लॉक लगाना शुरू कर दिया अपनी सेफ्टी के लिए। sonja की बॉडी के टुकड़े किए जाने के कारण पुलिस ने ये माना कि जिसने भी ये कांड किया है वो कोई कसाई या सर्जन हो सकता है।
इसलिए हमें ऐसे suspect की तलाश है। पुलिस को वहां लिविंग रूम में खून से सने कपड़े और कंबल बिखरे हुए मिले, जिस पर पुलिस ने कहा कि कातिल ने यहाँ पे सफाई करने की कोशिश की होगी, लेकिन वो बीच में ही छोड़कर चला गया। पुलिस ने कहा कि sonja का कत्ल उसके बिस्तर पर किया गया था क्योंकि उसका गद्दा पूरा खून से भीगा हुआ था। पुलिस को वहां कत्ल की जगह कई खून से सने पैरों के निशान भी मिले, शायद ये उस कातिल के होंगे। sonja की मौत का कारण गला घोटना था, जिसके साथ बुरी तरह rape किया गया था, जिस कारण उसकी गला घुटने से मौत हो गई। उस पर कई बार चाकू से हमला किया गया था। पुलिस को वहां जांच में sonja की एक डायरी मिली, जिसके अंदर sonja ने कई सारी कविताएं और शायरी लिखी हुई थी। लेकिन चौंकाने वाली बात यह थी कि इस डायरी के अंदर जो भी लिखा था वो सब crime से रिलेटिव था, लेकिन ऐसा क्यों था ये पता नहीं चला। खैर, इसके बाद शुरू में पुलिस का ये मानना था कि जिसने भी sonja का कत्ल किया है वो उसका कोई जानने वाला हो सकता है, क्योंकि घर में घुसने के जबरन कोई सबूत नहीं मिले। और जब पड़ोसियों से पूछताछ की गई तो उन्होंने कहा कि हमने यहाँ पे किसी के चिल्लाने या कोई भी अजीब चीज नहीं देखी। इसके बाद पुलिस ने sonja के दोस्तों और उसके पिछले बॉयफ्रेंड से पूछताछ की। यहाँ तक कि जब इनमें से कुछ का लाई डिटेक्टर टेस्ट कराया गया तो ये लोग उसमें पास हो गए, जिस कारण पुलिस को इन्हें मजबूरन छोड़ना पड़ा। तो वहीं काफी जांच के बाद भी पुलिस को कोई भी suspect नहीं मिला। लेकिन जब पुलिस ने sonja के कमरे की तलाशी ली तो वहां पुलिस को एक कैमरे का बैग मिला, लेकिन उसमें कैमरा नहीं था, जिस पर पुलिस को शक हुआ कि वो कातिल उस कैमरे को ले गया होगा। इसके बाद पुलिस ने अपनी जांच बढ़ाई और इस कैमरे को ढूंढने की कोशिश करने लगी और इसके बाद पुलिस को वो कैमरा वहां के लोकल पॉन शॉप में मिला। और जब पुलिस ने उस दुकान के मालिक से पूछा कि बता तेरे पास ये कैमरा कहाँ से आया, तो उसने बताया कि जनाब मैंने ये कैमरा एक युवा लड़के से दस डॉलर में खरीदा है, जो इसे यहाँ बेच कर चला गया। और जब पुलिस ने उसका नाम जानना चाहा तो रजिस्टर में उसका नाम लिखा था Thomas Lee bean, जो गलती से अपना सही नाम लिखवा के चला गया, क्योंकि जब पुलिस उसके दिए गए एड्रेस पे पहुंची तो वो एड्रेस गलत था, जिसके बाद पुलिस ने उसे उसके नाम के बेस पर ढूंढना शुरू कर दिया और Thomas नाम के व्यक्ति के खिलाफ वारंट जारी करके उस नाम के सभी व्यक्तियों को अपने पास बुलाकर पुलिस ने उस दुकानदार की हेल्प से Thomas को आइडेंटिफाई कराया, जिसके बाद वो पकड़ा गया और पकड़े जाने पर उसने भागने की कोशिश की, लेकिन वो नाकाम रहा। और इसके बाद उससे पूछताछ की गई, तब उसने बताया मेरा नाम Thomas है और मैं 18 साल का हूँ, मुझे अकेले रहना काफ़ी पसंद है। और उसने बताया कि वो रातों को अकेले ही मोहल्लों में घूमता था ताकि उसे कोई अकेली लड़की मिल जाए जिसका वो rape कर सके। इसके बाद उसने sonja के कत्ल को कबूला और बताया कि उस रात क्या हुआ। उसने बताया कि उसे रात में पड़ोस में घूमने की आदत है, जो महिलाओं के अंडरगारमेंट्स चुराने की कोशिश में रहता था, जिन्हें कपड़े की डोरी पर सूखने के लिए छोड़ दिया जाता था। उसने कहा कि उसने उसके कत्ल से पहले उसे गाड़ी से अपने घर आते हुए देखा। गाड़ी उसके घर के बाहर खड़ी थी, जो एक ट्रायम्फ स्पोर्ट्स कार थी। उसे कार का बड़ा शौक था, इसलिए वो उसे देखने के लिए उसके करीब गया, जहां उसने वॉशिंग लाइन पर उसके अंडर गारमेंट्स लटकते हुए देखे और इसी पॉइंट पर उसने sonja को सेलेक्ट कर लिया। और इसके बाद वो sonja के घर के चारों तरफ घूमा। वो घूमकर ये सब देख रहा था ताकि कोई ऐसा रास्ता मिले जिससे वो घर के अंदर जा पाए। और तभी उसकी नज़र घर के पीछे वाले दरवाजे पर पड़ी, जो हर वक्त खुला रहता है, जो रात को भी बंद नहीं होता। और फिर इसके बाद वो 4 अप्रैल उन्नीस की रात आधी रात को sonja के घर पे पहुंचा, जो अपने साथ एक 10-12 इंच का चाकू और एक तार लाया था। इसके बाद वो अपने जूते खोलकर रेंगते हुए sonja के घर में घुसा। सबसे पहले उसने चेक किया कि sonja घर पे अकेली है या नहीं, और जब उसने देखा कि sonja घर पे अकेली है तो वो सीधे sonja के कमरे में पहुंचा। उस टाइम वो सो रही थी, जिसे उसने कुछ टाइम तक खड़े होकर देखा और फिर एकदम sonja के गले पर तार रख दिया और कसकर उसे दबाने लगा। ये सब होता देख sonja एकदम झटके से जागी और उसने कहा कि वो कहने लगी कि मुझे छोड़ दो, मेरे दो छोटे छोटे बच्चे हैं, उनका मेरे सिवा कोई सहारा नहीं है। लेकिन उसने उसकी एक भी नहीं सुनी और उसका गला दबाता रहा। इसके बाद sonja बेसुध हो गई और तभी उसने अपना चाकू निकाला और उसका गला काट दिया, जिसके बाद उसकी मौत हो गई। लेकिन उसके मरने के बाद Thomas ने sonja के साथ rape किया। ये सब करने के बाद वो किचन से और चाकू उठाकर लाया और एक के बाद उस पर कई हमले किए और उन चाकुओं को घोंपने के बाद उसके पेट के अंदर ही छोड़ दिया। इसके बाद वो sonja की बॉडी को खींचकर लिविंग रूम में ले गया, जहां उसने अपने चाकू से उसकी छाती को चीरकर उसका दिल बाहर निकाला और सामने के दरवाजे के पास फर्श पर फेंक दिया। इसके बाद उसने sonja के सिर को उसके धड़ से अलग कर दिया। यहां तक कि Thomas ने उसकी खाल को उतारने की भी कोशिश की और उसकी बॉडी के टुकड़े करके संदूक में भर दिए। चूंकि उसका एक पैर संदूक से बाहर लटक रहा था, इसलिए उसने उसका पैर काट दिया और कंबल में लपेट दिया। ये सब करने के बाद उसने खून के धब्बों को साफ करने की कोशिश की, लेकिन फिर उसने सफाई को बीच में ही छोड़ दिया। और इसके बाद वो गया नहीं, बल्कि उसने sonja के रिकॉर्डर से कुछ गाने सुने और अपने साथ एक कैमरा लेकर चला गया और अपनी खून से सनी शर्ट को एक जगह फेंक दिया, जिसे बाद में उसके बताने पर पुलिस ने जब्त कर लिया। Thomas sonja के घर पे तकरीबन पाँच घंटे तक रहा और पाँच अप्रैल की सुबह पाँच से साढ़े पाँच बजे के बीच चला गया। Thomas ने पुलिस को बताया कि मुझे नहीं पता कि मैंने उसे क्यों काटा, मैं नहीं जानता, मैंने बस चाकू डाला और काटना शुरू कर दिया, बस इतना ही। Thomas ने कहा किसी महिला के साथ rape करना उसका बचपन का सपना था, जो हर वक्त इसके बारे में सोचता और वो जिसके साथ भी ये करेगा वो उसे मारकर उसका दिल बाहर निकालेगा। उसने बताया कि उसकी लाइफ बड़ा ही disturbing रही है। उसकी माँ के कई आदमियों के साथ संबंध थे जब वो छोटा था, तब उसकी माँ बहुत सारे लड़कों को घर पे लेके आती और उनके साथ इंटीमेट होती।
और तभी से उसका माइंड डिस्टर्ब रहने लगा और वो ये सब करने के बारे में सोचने लगा। पुलिस ने बताया कि ये पहली बार नहीं था जब Thomas पुलिस की नज़र में आया। इससे पहले भी इसने 1961 में एक 15 साल की लड़की का गला घोटने की कोशिश की थी, जिसमें वो लड़की किसी तरह बच गई। लेकिन इसके बाद इसे नेवाडा ट्रेनिंग सेंटर में आठ महीने की सजा काटनी पड़ी थी और इन सब के बाद उस पर कत्ल का आरोप लगाया गया और इसके बाद कोर्ट ने उसे डेथ पेनल्टी की सजा सुनाई, वो भी गैस चैम्बर वाली, जिसमें अपराधी को जहरीली गैस वाले चैम्बर में बैठाल कर गैस छोड़ दी जाती है, जिससे उसकी मौत हो जाती है। लेकिन 1970 में Thomas की मौत की सजा को हटा दी गई और इसके बाद उसे नेवाडा सुधार केंद्र में रखा गया, जहां उसे आजीवन कारावास की सजा सुनाई गई। इस घटना को वहां की अब तक की सबसे भयानक घटना माना गया, जो काफी दर्दनाक थी। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में। Good bye.